नमस्कार दोस्तों स्वागते हैं आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में Dोस्तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि आखिर प्रेग्निन्सी की लक्षन क्या क्या होते है फ्रेंश वीडियो शुरूर करने से पहले अगर आपने मेरे चेनल को सस्क्राइब नहीं किया है कि और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती हैं तो फिलीज मेरे इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें आप बढ़ते हैं वीडियो की तरफ वैसे तो प्रेगनिंसी टेस्ट करने के लिए बाजार में कहीं तरह के उपकरन और दबाईयां मौझोद है लेकिन गर्बधारन करने के साथ ही मेला के शरीर में कहीं तरह के बिदलाव शुरूर हो जाते हैं आप चाहें तो इन शुरुवाती लक्षनों से जान सकती हैं कि आप गर्वती है या नहीं ये बताना जरूरी है कि ये सिर्फ लक्षन है हो सकता है कि जो लक्षन दिखाई दे रहे हैं वो किसी दूसरी वज़े से भी हो सकते हैं इसलिए अगर आप चाहें तो एक बार आप डोक्टर को जरूर दिखाएं क्योंकि प्रियड मिस होने के बाद प्रेग्नेंसी के लक्षन दिखने लग जाते हैं और अगर आपको किसी और वज़े से या किसी और भीमारी से अगर आपको ये लक्षन दिख रहे हैं तो आपको डोक्टर की सला जरूर लेनी चाहिए आपको डॉक्टर को दिखाना चाहिए कि आखिर आपको क्या प्रोब्लम है अब प्रेंस मैं आपको बताती हूँ कि आखिर प्रिग्निंसी के लक्षन क्या क्या होती है पेरा लक्षन है हेवी ब्रेस्ट ये एक बहुती समानने लक्षन है दरअसल ब्रेस्ट के उत्तक हार्मोंज के प्रति अति सवेधनशील होते है घरधारण किने के साथ ही में हार्मोंज चेंज होना शुरूरात हो जाते हैं इससे ब्रेस्ट में सूजन आ जाती है या फिर भारेपन आ जाता है अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है तो आपको एक बार डोक्टर को दिखाना चाहिए या फिर यह आपको जानेना चाहिए कि यह प्रेग्नेंसी का ही लक्षन होता है और फ्रेंस मैं आपको बताती हूँ प्रेग्नेंसी का दूसरा लक्षन क्या है निपल का रंग चेंज होना अगर आपके निपल का रंग चेंज हो रहा है तो समझ चाहिए कि आप गरवती है गरवस्ता के धोरान होने वाले हार्मोन्स चेंज की वज़े से निपल का रंग अलग हो जाता है यानि इसका प्रभाव उन कोशिकाओ पर पड़ता है जो निपल के रंग के लिए उतरदाइक होती है घर धारन करने पर निपल का रंग गेरा हो जाता है अगर आपके साथ भी कुछ ऐसा ही हो रहा है तो आप समझ लीजिए कि आप प्रिगनेंट है अब फ्रेंस मैं आपको बताती हूँ अगला लक्षन क्या है मितली आना उल्टी जैसा लगना गर्वस्तम के दिन की शुरुवात काफी पुजिली होती है सुबर उटकर कमजोरी लगती है और मितली आती है कहीं बार कुछ खाने पर उल्टी जैसा मेसूस होता है अगर आपके साथ भी कुछ ऐसा ही होता है तो समझ जाईए कि आप प्रेंट है अब फ्रेंस मैं आपको बताती हूँ प्रेंटी का अगला लक्षन क्या है बार बार टोैलेट जाना क्या आप पहले की तुलना में ज़्यादा बार टोैलेट जाने लगी है ऐसे समय में किटनी ज़्यादा सक्रिय हो जाती है जिससे कहीं बार टोईलेट जाना पड़ता है पर ऐसा नहीं है कि टोईलेट बार बार जाने की कोई और वज़े भी हो सकती है क्योंकि टोईलेट में इंफेक्शन होने की वज़े से भी टोईलेट बार बार आ जाता है अब फ्रेंस मैं आपको बताती हूँ प्रेगनेंसी का अगला लक्षन क्या है केविंग केविंग में गर्वती होने का एक प्रमुक लक्षन है गरवती महला में किसी विशेश चेंज की प्रती आक्रोशन बढ़ जाता है और हर वक्त वही खाने का दिल रखने लगता है कहीं बार ऐसा भी होता है कि इस दोरान महला की डेली डाइट अचानक से बढ़ जाती है और उन्हें बार बार भूग लगने लग जाती है अब जानते हैं अगले लक्षन के बारे में सिर दर्द ब्लड वोल्यूम बढ़ जाने की वज़े से सिर में दर्द रहने लगता है ये गरवस्ता के शुरुवाती लक्षनों में से एक प्रमुक लक्षन है और धीरे धीरे ये खुदी ठीक हो जाता है प्रेग्नेंसी में सिर दर्द होना एक बहुत ही आम बात है अब जानते हैं प्रेग्नस अगले लक्षन के बारे में कब्च की शिकायत होना हार्मोंस चेंज होने की वज़े से पाचन किरिया पर भी असर पड़ता है पाचन किरिया थोड़ी धीमे हो जाती है ऐसे में महिला को अक्सर कब्च की शिकायत रहने लगती है अगला लक्षन है शरीर का तापमान गर्वती होने पर शरीर का तापमान अक्सर सामान ने तापमान से अधिक बना रहता है इतना ही नहीं इस दोरान समय समय पर मूड भी बदलता रहता है कभी कोई चीज अच्छी लगने लगती है तो कभी उसी चीज से नफरत हो चाती है इसके अलावा फ्रेंज प्रियट में सोने के बाद में आपको कुछ खटा खाने के इच्छा होती है तो ये भी उनी लक्षनों में से एक लक्षन है सो फ्रेंज यही थी प्रेगनेंसी के कुछ ऐसे भेतरीन लक्षन उमीद करती हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज मेरी इस वीडियो को लाइक करें और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूले थैंक्यू फ्रेंज मिनते हैं बगली वीडियो में तब तक के लिए बाइबाइ